आप सभी का मेरे वीडियो पे स्वागत है और अपने इस वीडियो में मैं आपको बीसी सब bcsakhi से संबंधित महत्वपूर्ण जानकारी देने जा रही हूँ, ऐप से संबंधित। तो कृपया वीडियो को स्किप किए बिना पूरा अंत तक देखें, वीडियो को लास्ट तक देखें तभी आपको पूरी जानकारी मिलेगी। इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि इस वक्त जो है bcsakhi के ऐप में जो है वो बदलाव आया है। तो क्या बदलाव आया है? आप सभी लोग जो है ऐप की प्रॉब्लम में फंसे हुए थे, किसी का ओटीपी नहीं आ रहा था, किसी का फ़ोटो जो है अपलोड मांग रहा था। तो देखिए कि अब bcsakhi में ऐप को चेंज किया गया है, तो उसमें क्या चेंजेस हैं आपको ये देखना है। तो चलिए हम लोग जो हैं bcsakhi के ऐप के बारे में जानकारी करते हैं कि इसमें जो है नया क्या हुआ है। तो जो भी bcsakhi की महिलाएं हैं जिनका ट्रेनिंग हो गया है, एग्ज़ाम हो गया है, उनका रिज़ल्ट भी आ चुका है। कई कई ज़िलों में bcsakhi का जो रिज़ल्ट है वो आ चुका है। तो कुछ महिलाएं पास हुई हैं और कुछ नहीं भी हुई हैं। bcsakhi में जो है जहाँ जहाँ ट्रेनिंग चल रही है, जिनकी ट्रेनिंग पूरी हो जाती है उनका एग्ज़ाम ले लिया जाता है। तो ये एग्ज़ाम पास करने के लिए आपको फिफ्टी परसेंट नंबर तो लाने ही हैं। और चलिए देखते हैं कि अब जो है इसमें जो ऐप है उसके बारे में क्या जानकारी है। तो ऐप के बारे में आपको जानकारी देते हैं, चलिए देखते हैं। तो सभी लोग जो हैं आप देखिए कि पहले प्ले स्टोर पर जाएंगे। प्ले स्टोर पर जाकर आपको सर्च बार में जो है यहाँ पे bcsakhi ऐप मैंने पहले ही लिखा हुआ है, सर्च किया हुआ है, तो उस पर जो है bcsakhi ऐप लिखेंगे और bcsakhi लिख करके आप ये जो है bcsakhi के ऐप को जो है ओपन करेंगे। तो ओपन करने के बाद आपको ये दिखाई दे रहा है कि देखिए ये जो वर्जन है नया, ये 29 जनवरी 2021 को अपडेट किया गया है। तो पहले 2 जनवरी को अपडेट किया गया था, सबने इंस्टॉल किया था, अपडेट किया था, और इस टाइम अभी 29 जनवरी को अभी जो है आज 1 फरवरी है, तो दो दिन पहले जो है 29 जनवरी को ये अपडेट किया गया। तो सभी लोग अपना bcsakhi के ऐप को अपडेट कर लीजिए। मैंने अपडेट किया है तो अब ये मेरा ऑप्शन जो है वो ओपन दिखा रहा है। यहाँ पर आपको अपडेट लिखा हुआ ऑप्शन आएगा, तो आप सभी लोग इसको अपडेट कर लीजिए, नया हो गया है इसमें। और जो है चलिए मैं इसको यही जो है आपको इम्पोर्टेंट जानकारी देनी थी। तो सभी लोग अपना ऐप जो है अपडेट कर लीजिए और जो है देखते हैं नई नोटिफिकेशन क्या आती है। और चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।